शेर तो दूसरा सवा शेर babar Azam और iftekhar Ahmed ने नेपाली टीम को मिला दिया मिट्टी में। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि आज एशिया कप 2023 का फाइनली शुरुआत हो चुका है। पहला मुकाबला जो कि एशिया कप 2023 में था पाकिस्तान बनाम नेपाल, और यह मुकाबला बेहद ही रोमांचक हुआ है। जी हाँ दोस्तों, बात करें पूरे डिटेल्स में, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारा चैनल जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर ले। तो बात करें पाकिस्तान और नेपाल के बीच खेला गया यह महामुकाबले का, तो बता दें कि इस मुकाबले में सबसे पहले जो कि पाकिस्तान ने बल्लेबाजी की, और बता दें पाकिस्तान की तरफ से कप्तान babar Azam और iftekhar Ahmed ने कमाल के बल्लेबाजी किए। बता दें कि यह मुकाबला जो कि खेला जा रहा है पाकिस्तान में, और यह मुकाबला जो कि बेहद ही अहम है क्योंकि जो भारतीय टीम के ग्रुप में पाकिस्तान और नेपाल है, और इसमें से कोई भी टीम अगर नेपाल से हारती है, भारत हो या फिर पाकिस्तान, वह मुश्किल में पड़ सकती है। ऐसे में यह मुकाबला पाकिस्तान को किसी भी हाल में जीतना था। तो ऐसे में बता दें कि पाकिस्तान का शुरुआत बेहद ही खराब रहा, लेकिन बता दें कि फिर कप्तान babar Azam ने एक छोर संभाला और दूसरा छोर पर iftekhar Ahmed, दोनों ने जमकर धुनाई की है नेपाल के गेंदबाजों के। बता दें कि babar Azam जो कि एशिया कप के इतिहास के वनडे के सबसे हाईएस्ट रन स्कोर बना दिए। जी दोस्तों, 151 रन बनाए 131 बॉलों में। तो वहीं बता दें कि iftekhar Ahmed जो कि 109 रन बनाए। जी दोस्तों, यह बेहतरीन पारी के दम पर पाकिस्तान की टीम बेहतरीन और अच्छी स्थिति में पहुंच चुकी है। वहीं बात करें हम बॉलिंग में, तो दोस्तों बता दें कि सोमपाल कामी को 2 विकेट मिला और करण केसी को 1 विकेट मिला। जहां शुरू में नेपाल की टीम अच्छा खासा दिख रही थी और पाकिस्तान को परेशान करती हुई नजर आ रही थी, तो वहीं अंत होते होते नेपाल की टीम तहस नहस हो गई है इन दो खिलाड़ियों के तूफान में। कमाल का बल्लेबाजी किए iftekhar Ahmed तो T20 वाला रूप धारण कर लिए थे, हर एक बॉल पर चौका या छक्का लगा रहे थे, वहीं babar Azam भी साथ दे रहे थे। और बता दें कि यह इनिंग से ना सिर्फ पाकिस्तान को एक बेहतरीन जीत मिलेगी, बल्कि पाकिस्तान एक मैसेज भी देगा टीम इंडिया को कि वह तैयार रहे एक और महामुकाबले के लिए। जब टीम इंडिया से भिड़ेगी पाकिस्तान तो babar Azam का कैसा रहेगा परफॉर्मेंस, क्या टीम इंडिया के लिए सबसे बड़ा खतरा रहेगा babar Azam या नहीं, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। वहीं दोस्तों यह खबर आपको अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर करें। तब तक ले मिलते हैं हम आपको अगले वीडियो में।